सब्सक्राइब करें Technical help rasta चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आप देख रहे हैं Technical help rasta. दोस्तों आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं, अगर आपने कोई भी ग्रुप क्रिएट किया है या किसी भी ग्रुप के एडमिन है आप, तो आप उसमें ऐसा सेट कर सकते हैं कि जिसको आप चाहेंगे केवल वही मैसेज इसमें भेज सकेगा, दूसरा कोई मैसेज नहीं भेज सकता है। तो दोस्तों व्हाट्सअप ने ये नया रोल आउट किया है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि किसी ग्रुप में किसी दूसरे को मैसेज भेजने से रोका जाता है, तो दोस्तों ये वीडियो आप लास्ट तक का देखते रहिए। तो दोस्तों किसी को भी अपने ग्रुप में मैसेज सेंड करने से रोकने के लिए सबसे पहले इसके लिए आपका व्हाट्सअप अपडेट होना चाहिए। अगर आपने व्हाट्सअप अपडेट नहीं किया है तो आप व्हाट्सअप को अपडेट कर लीजिए। और दोस्तों आपका बीटा वर्जन है होना चाहिए अभी, क्योंकि ये रोल आउट केवल बीटा वर्जन में ही रोल आउट किया गया है, अभी सबके लिए ये नहीं दिया गया है। जो बीटा वर्जन यूज करते हैं उनके पास ये फीचर्स अवेलेबल हो गया है। तो दोस्तों इसके लिए जो है आपको सबसे पहले अपना व्हाट्सअप ओपन करना है और यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक यहाँ पर ग्रुप है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे फिर उसके बाद जो है दोस्तों ये ग्रुप के नेम पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रुप सेटिंग, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास पहले जो है केवल दो ही ऑप्शन रहते थे, यहाँ पर देख सकते हैं सेंड मैसेज, इस पर आपको क्लिक करना है। ये तीसरा ऑप्शन आपके पास आ गया है। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल पार्टिसिपेट, तो यहाँ पर अगर इस पर आप क्लिक कर रहने देते हैं तो जितने भी ग्रुप में मेंबर होंगे सभी लोग मैसेज सेंड कर सकते हैं। और अगर ओनली एडमिन्स पर क्लिक कर देंगे तो जो ग्रुप के एडमिन रहेंगे केवल वही मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है किसी को भी मैसेज भेजने से अपने ग्रुप में रोक सकते हैं। और जिसको मैसेज भेजने का परमिशन देना चाहते हैं उसे आप एडमिन क्रिएट कर देंगे तो वो मैसेज भेज सकता है, या फिर ऑल पार्टिसिपेट पर कर देंगे तो सभी लोग मैसेज भेज सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप मैसेज भेजने से रोक सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।